आज इस वीडियो में हम बात करेंगे हिमाशल प्रदेश में क्लास 4 के पदों पर होने वाली भरतियों की और साथ में बात करेंगे हिमाशल प्रदेश कैबिनेट बैठर की हिमाशल प्रदेश कैबिनेट बैठक का आयोजन आज शिमला में मुख्यमंत्री श्री जाहराम ठाकुर की अधग्षिता में किया गया इस बैठक में कई महातवफून फैसले लिएगे लेकिन हम यहाँ पर बात करेंगे कि सरकार ने किन-किन पदों को भरने की अपनी सविकृति प्रदान की है आपने अगर अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा तो बात करते हैं यहाँ पर कि वो कौन-कौन से पद रहने वाले हैं जिनको सरकार ने भरने की अपनी सविकृति प्रदान कर दी है कैबिनेट ने किन और और लाहल स्पिती जिलों को छोड़ कर परदेश के बाकी दस जिलों के जिला अस्पतालों में फीजियो थेरपिस्ट का एक एक पस रिज़ित करने और उसको भरने का निरने लिया है इसके अतिरिक्त जेल एवं सुधार प्रशाशन विवाग ने जूनियर टैकनेशन के तीन पद अनुबंध अधार पर भरने को भी सहमति परदान की गई है इसके अलावा बैटक में आर्थिकी एवं सांके की विवाग में अनुबंध अधार पर विविन श्रेणियों के 18 पदों को भरने का सरकार ने यहाँ पर निरने लिया है और इसके साथ यहाँ पर कैबिनेट ने आपकारी एवं कराधान विवाग में दैनिक भोगी अधार पर चालकों के 5 पदों को भरने का भी यहाँ पर निरने लिया है मतलब की अपनी मंजूरी दी है इन पदों को मंजूरी दी है भरने की लेकिन कब भरेंगे इसकी कोई confirm अभी guarantee नहीं है तो अब यहाँ पर बात करते हैं हिमाशल प्रदेश में Class 4 के पदों पर होने वाली भरतियों की हिमाशल प्रदेश में Class 4 के पद भरे जाने वाले हैं और यह पद भरे जाएंगे हिमाशल प्रदेश Council for Science, Technology and Environment में कुलमिला के तीन पद भरे जाने वाले हैं अगर बात करें यहाँ पर category wise अन्रिजर्व से एक पद भरा जाएगा OBC category से एक पद भरा जाएगा और एक पद यहाँ पर भरा जाएगा अन्रिजर्व एक सर्विसमेन category से इसके लिए आप 10 में पास होने चाहिए और आपकी age limit मतलब की age 30 September 2020 को कम से कम 18 वर्ष होने चाहिए और आपकी maximum age 45 years होने चाहिए अगर बात करें यहाँ पर application fees की तो general OBC category के लिए 150 रुपीज application fees रहेगी और अन्रिजर्व के लिए यहाँ पर 100 रुपीज application fees रहने वाली है fees देने के लिए आपको bank trust या IPO बनाना होगा in the favor of member secretary H-I-M-C-O-S-T-E के नाम से मतलब की him cost के नाम से आपको यहाँ पर IPO बनाना होगा यहाँ पर अगर आप ex-serviceman हो आप person with disability हो आप female candidate हो तो आपको यहाँ पर कोई भी fees नहीं देनी है आप totally यहाँ पर exempted हो आपको fees यहाँ पर नहीं देनी है इसके लिए आप इदन करने की last date रहेगी 30 September 2020 इसके लिए application form का link आपको मिल जाएगा description में और इसकी notification को भी आप download कर सकते है link आपको मिल जाएगा description में और अगर आपने अभी देक हमारा mobile android application government jobs for you को install नहीं किया है तो जल्दी playstore पर जाए वहाँ पर search करे government jobs for you और इस application को अपने mobile phone में जरूर इंस्टाल कर लीजेगा